यहाँ पर GST में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने GST में ADDRESS जो है किस तरह से अपडेट कर सकते हैं, आपको सर्टिफिकेट पर नया ADDRESS कैसे मिलेगा। ये एक्टिविटी जो है हर GST रजिस्टर टैक्स पेयर को करनी है। सबसे पहले उनको क्या करना है, अपना लॉगिन करके अपने रजिस्ट्रेशन को चेक कर लेना है। यहाँ पर दो पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो एक्टिविटी है सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाली है क्योंकि अगर आपने अपनी फर्म का ADDRESS चेंज कर दिया है और अगर पुराने वाले ADDRESS पर कोई भी ऑफिसर वेरीफाई करने जाता है तो उसको वो फर्म अगर एग्जिस्ट नहीं मिलेगी तो आपका GST जो है सस्पेंड कर दिया जाएगा और वो हो सकता है बैकडेट से भी हो जाए। इससे आपने जो भी बिल्स इशू किए होंगे आईटीसी वाले, उन सभी के पास नोटिस चले जाएंगे। तो हर पर्सन को एक्टिविटी करनी है। आप इसको बिना लॉगिन करे भी सर्च टैक्स पेयर में जाकर, ये GST की ऑफिशियल वेबसाइट है, अपना GST नंबर डालकर यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि अभी आज की डेट में आपका क्या ADDRESS शो करता है। ये फ्री सर्विस अवेलेबल है gstportal पर W W dot G S T dot G O V dot in. फिर अगर आप इसको अपडेट करना है तो आप इसको घर बैठे अपडेट भी कर सकते हैं। उसके लिए मेरे पास लॉगिन पासवर्ड होना जरूरी है। ये लॉगिन पासवर्ड वो पासवर्ड और लॉगिन क्रेडेंशियल्स है जिनसे आप रिटर्न फाइल करते हैं। तो हो सकता है कि आपके कंसल्टेंट या प्रोफेशनल के पास हो तो आप उनसे ले सकते हैं। ये वाली एक्टिविटी आप खुद से कर सकते हैं, इसमें कोई सर्टिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं आती है। यूजर नेम एंटर करना है, पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद दो मिनट का काम है, आप अपना जो ADDRESS है GST सर्टिफिकेट पर उसको आप चेंज करा सकते हैं। एक चीज मैं आपको बता देता हूं, आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स अपने साथ रखने हैं क्योंकि ये जो अप्रूवल है ये सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन होता है। अब यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ यूजर नेम से, फिर पासवर्ड एंटर करूंगा, उसके बाद लॉगिन पर एंटर करूंगा कैप्चा कोड एंटर करके। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस टाइप का पेज आ जाएगा। ये जो एक्टिविटी हम यहाँ पर कर रहे हैं ये आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, सेम व्यू ऐसा ही आएगा। आपको जाना है अब सर्विस में। सर्विस में यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन का टैब मिलेगा, इसमें हमें जो है amendment of registration core field पर क्लिक करना है। ठीक है, तो आपके यहाँ पर बेसिक डिटेल्स आ जाएगी। जो कॉन्फिडेंशियल डाटा है वो मैं यहाँ से हाइड करके चलूंगा। मैं आपको मेन चीज बताऊंगा कि कहां पर आपको ADDRESS अपडेट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा आप तीन टैब आपको मिलेंगे, पहला business डिटेल, सेकंड में प्रमोटर पार्टनर्स, थर्ड में principal place of business, additional place verification. जो भी चेंज है business में, अगर आपका पैन नंबर का चेंज हुआ है या आपको प्रमोटर पार्टनर ऐड या डिलीट करने हैं, प्रोप्राइटर केस में तो सेम पर्सन रहता है, वो सब यहीं से होती है एक्टिविटी। हम यहाँ पर चेंज करेंगे प्रिंसिपल प्लेस ऑफ business, इस पर मुझे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद मेरा यहाँ पर ओल्ड ADDRESS मुझे लिखा हुआ मिलेगा, उस ADDRESS को मुझे अपडेट कर देना है। अपडेट करने के लिए यहाँ पर नीचे एडिट का एक बटन आएगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करके आपको नया ADDRESS एंटर कर लेना है। नया ADDRESS आप एंटर कर लेंगे, आपको गूगल मैप पर उसको मार्क करना है, मतलब वहां पर आपको अपने पिन कोड से भी सर्च कर सकते हैं या फिर आप अपने एरिया कोड से भी सर्च कर सकते हैं। वो एक ईजी चीज है, उसमें कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आ रही है, आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट लगाना है, नेचर ऑफ जो पोजेशन ऑफ प्रीमाइसिस, जो आपका प्रीमाइसिस है वो कैसा है, मतलब रेंटेड है।
आपका खुद का है या फिर आपके किसी फैमिली मेंबर से आपने कंसेंट ली हुई है, किसी रिलेटिव का है तो कंसेंट लेटर काम कर जाएगा। यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस आते हैं, ठीक है। तो वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। हो सकता है पहले टाइम में वो रेंटेड हो, आप, आप खुद के एड्रेस पे काम करना चाहते हो तो वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पर जो अटैचमेंट लगी हुई है उसको डिलीट कर देना है और यहाँ पर जो है सेलेक्ट करके नई अटैचमेंट लगानी है। इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर रेंट एग्रीमेंट, इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं। और एक चीज ध्यान रखिएगा, आप दो डॉक्यूमेंट्स कम से कम लगाइएगा। कंसेंट लेटर, रेंट एग्रीमेंट का जो फॉर्मेट है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उसका फॉर्मेट आप डाउनलोड कर सकते हैं। बट फिर भी आप एक चीज ध्यान रखिएगा, कोई भी यूटिलिटी बिल जरूर लगाइएगा। जैसे यूटिलिटी में आपका जो है कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी का टेलीफोन बिल हो या फिर इलेक्ट्रिसिटी का बिल हो या उसके अलावा आपके पास कोई भी ऐसा कनेक्शन हो जिसका रेकरिंग नेचर में मंथली जो है बिल आता हो, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर काम कर जाएगा। रेंट रिसीट विद एनओसी भी यहाँ पर चली जाती है, वो लेना है आपको। अगर ओन ऑफ प्रोजेक्शन यहाँ पर चेंज करना है कि आपका प्रीमाइसिस कैसा है, उससे पहले आपको अटैचमेंट जो है डिलीट करनी पड़ेगी। यहाँ से आप क्लिक करेंगे, यस पर क्लिक करेंगे, डिलीट हो जाएगी। फिर उसके बाद यहाँ पर जो है नेचर ऑफ business एक्टिविटी में भी आप अमेंडमेंट कर सकते हैं। मेरे पास काफी सारे क्वेश्चन आते हैं कि सर नेचर ऑफ business में कैसे चेंज करें, तो यहाँ से वो अमेंडमेंट में जाकर आप अमेंड भी कर सकते हैं कि जैसे पहले आप अगर रिटेल business करते थे, अब होलसेल आपको करना है या फिर आपको सर्विस प्रोवाइड करनी है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने है, वो यहाँ से चेंज होते हैं। अब यहाँ पर रीजन पूछेगा कि आप रीजन क्या डालेंगे, तो आप, मैं आपको ये चीज कंफर्म कर देता हूँ, आप इसमें जो रीजन डालें वो प्रॉपर रीजन डालें, क्योंकि इसके बेस पर इसका अप्रूवल होगा कि आप ये एड्रेस क्यों चेंज करना चाहते हैं, कि आपने business शिफ्ट कर लिया है या आप जो है अब रेंटेड से आप खुद के घर पे आ गए हैं या खुद के एड्रेस पर आप अपनी फर्म चला रहे हैं, या कोई भी जो जेन्युइन रीजन हो वो आपको यहाँ पर देना है, ठीक है। फिर उसके बाद date of amendment, date of amendment आप एंटर करेंगे कि किस दिन से आपका ये जो एड्रेस है ये एक्टिव है, वो यहाँ पर आपको लिख देना है। सेव पर क्लिक करके प्रोसीड कर देना है। आज की डेट में जो है काफी सारे ऐसे नोटिस भी आ रहे हैं जहां पर अगर आपने अपने एडिशनल प्लेस को ऐड नहीं किया तो उनकी वजह से भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। उसके लिए बेटर तरीका क्या है, यहाँ पर आप इसको यस करके कोई अगर आपका एडिशनल प्लेस भी है, जैसे आपका एक वेयर हाउस है या फिर हो सकता है आपका कोई गोडाउन हो, वो भी यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा। उससे आपका क्या होगा, सिक्योर्ड हो जाएगा और वो एड्रेस भी आपके सर्टिफिकेट पर प्रिंट होकर आ जाएगा, ठीक है। सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट करते हुए हम लास्ट वाले पेज पर आ जाएंगे, वेरिफिकेशन वाले पे, ठीक है। तो वेरिफिकेशन वाले पेज पर जो है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आई here by, उसके बाद यहाँ पर ऑथराइज सिग्नेटरी की डिटेल, फिर उसके बाद प्लेस यहाँ पर एंटर करके और आपको इसको सेव कर लेना है। जैसे यहाँ पर डिटेल्स एंटर करनी है, फिर यहाँ पर जो है वैल्यू लिखनी है, फिर इसके बाद जो है सबमिट विद ईवीसी इस पर क्लिक करना है। एक ओटीपी जाएगा आपके registered email ID mobile number पर, और जो ये एड्रेस अपडेशन वाली है इसकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी, आपके पास मैसेज भी आ जाएगा। अब ये तो रहा प्रोसेस कि मैं इसको अमेंडमेंट कर दूंगा, यहाँ पर मैं इसको अपडेट कर दूंगा एड्रेस को। अब मुझे नया सर्टिफिकेट कहाँ से मिलेगा, तो आपको बता देता हूँ। जैसे इसका अप्रूवल होगा तो आपको जो है my service में जाना है, यहाँ पर यूजर सर्विस में, यूजर सर्विस में जाना है और डाउनलोड सर्टिफिकेट पर क्लिक कर लेना है। तो आपका जो नया सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जैसे पहले अमेंडमेंट किया तो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आ गया, फिर दोबारा अमेंडमेंट किया तो एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आया हुआ है। ऐसे ही यहाँ पर जितने भी बार आप अपडेट करेंगे नए रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको आ जाएंगे।
आप यहाँ पर डाउनलोड कर लीजिएगा। और उसके साथ साथ ये जो नया सर्टिफिकेट है ये आपने प्रीमाइसिस पर आपको जो है प्रिंट करके लगाना भी है और जो फ्लैक्स बोर्ड है उस पर भी ये नया एड्रेस ही अपडेट करना है। ये था आज का लेटेस्ट वीडियो। ये बिल्कुल आसान और सबसे इजी चीज है एड्रेस अमेंडमेंट करना, और इसकी जो पेनल्टी जो है वो पचास हजार तक की पेनल्टी लग जाती है। उसके अलावा सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आ रही है वो आ रही है कैंसिलेशन की। एक बार कैंसिलेशन हो जाता है फिर उसके बाद काफी सारी चीजें उसमें चेक होती है कि आपने क्या टैक्स भरा है, कितनी टन फाइल की है, कितना आपने टैक्स जमा किया है, क्या आईटीसी से एडजस्ट करा है। तो उस तरह की प्रॉब्लम्स को, उन तरह की प्रॉब्लम्स को फेस करने से बेटर है कि आप अपना जो भी डाटा है वो अपडेट करके रखें पोर्टल पर, ताकि फ्यूचर में किसी भी टाइप की कोई प्रॉब्लम ना हो। इसी टाइप की काफी सारी वीडियो फाइलिंग की, रजिस्ट्रेशन की, क्या क्या पॉइंट्स हैं जो कि आपको फॉलो करने हैं ताकि आपको कोई नोटिस ना आए। ऐसे चांसेस कम हो जाते हैं अगर आप रेगुलरली जो है वो कंप्लायंस को फॉलो करते रहते हैं। और इसी टाइप के काफी सारी वीडियोज मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ, तो आप वीडियो देखेंगे तो आपको पता लगता रहेगा कि किन किन पॉइंट्स के बेस पर क्या क्या नोटिस आते हैं, उनके जजमेंट्स क्या आए हुए हैं, किस टाइप से आप इनसे, इन सब चीजों से सेव हो सकते हैं। इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा ताकि सभी को इसका बेनिफिट मिल जाए।